ज़िंदगी और नाटक में फ़र्क है। नाटक को जहाँ चाहो जब चाहो बदल दो, लेकिन ज़िंदगी के नाटक की डोर तो ऊपर वाले के हाथ में होती है। राजकुमार के इस फेमस डायलॉग को लोग आज भी अक्सर उसी अंदाज में बोल बैठते हैं। ये तो सच है कि ज़िंदगी और नाटक में फ़र्क है। अकड़ स्वभाव वाले राजकुमार की ज़िंदगी पर भी ये डायलॉग फिट बैठता है। लोगों के मुंह पर साफ साफ बोलने वाले राजकुमार अपनी सीधी बात से लोगों के मूड खराब कर देते थे, लेकिन हट्टी और अकड़ू की इमेज से इतर उनके दिल में प्यार भी बहुत था। उन्हें एक बार नहीं तीन तीन बार टूटकर प्यार हुआ। बस फर्क इतना रहा, दो बार ये प्यार एक तरफा था। राजकुमार को फिल्मी दुनिया में अकड़ और घमंडी एक्टर माना जाता रहा है। डायरेक्टर और सितारे उनके साथ काम करने से कतराते थे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि गुस्सैल स्वभाव के राजकुमार प्यार के मामले में भी राजा आदमी थे। अपने साथ काम करने वाली दो हसीनाओं को वो टूट कर चाहते थे, लेकिन मामला एक तरफा हुआ तो उन्हें एक बार फिर प्यार हुआ। कौन था उनका तीसरा प्यार, चलिए आपको बताते हैं। राजकुमार के लिए कहा जाता है वो जिससे प्यार करते थे उसे अपने दिल में शामिल कर लिया करते थे और उनके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते थे। अपने काम के साथ वो प्रेम को तवज्जो देते थे। फिल्मी दुनिया में उन्होंने मीना कुमारी और हेमा मालिनी से बेइंतहा प्यार किया। राजकुमार को फिल्मों में काम करने के दौरान दो बार प्यार हुआ, लेकिन दोनों बार उनका प्यार एक तरफा रहा। फिल्म पाकीज़ा में साथ काम करते हुए उनका झुकाव मीना कुमारी की तरफ हो गया था। कहा जाता है कि जब साल उन्नीस सौ बहत्तर में फिल्म पाकीज़ा में राजकुमार के साथ मीना कुमारी काम कर रही थी, तब फिल्म के सेट पर काम करते समय राजकुमार अपना डायलॉग भूल जाते थे। बस मीना कुमारी को एकटक देखते रहते थे, लेकिन वे तब पहले से शादीशुदा थीं और उन्होंने कभी भी राजकुमार को करीब नहीं आने दिया। हालांकि हेमा मालिनी उनकी बातें सुनकर थोड़ी से हैरान हो गईं, क्योंकि राजकुमार उनके सीनियर थीं। ऐसे में वो उन्हें काफ़ी रिस्पेक्ट देती थीं। अपने सीनियर के मुंह से प्यार का प्रपोजल पाकर यूं तो हेमा काफ़ी खुश थीं, लेकिन उन्होंने बड़ी ही शालीनता के साथ उनके प्रपोजल को इनकार कर दिया और कहा कि वो इस बारे में ऐसा कुछ नहीं सोचती हैं। रिपोर्ट्स के अनुसार हेमा मालिनी ने कहा कि मैं आपको पसंद तो करती हूँ पर प्यार नहीं करती।
दो बार दिल टूटा, लेकिन तीसरी बार आसमान में दिल फिर से खो बैठे। मीना और हेमा के बाद राजकुमार का दिल जेनिफर पर आया, जिसे बाद में उन्होंने अपना हमसफ़र बना लिया। जेनिफर से राजकुमार की मुलाकात आसमान में हुई थी। दरअसल वे एक दफ़ा फ्लाइट से कहीं जा रहे थे। इस दौरान उनकी नज़र एक एयर होस्टेस पर पड़ी। उसे देखते ही राजकुमार उसकी खूबसूरती पर फिदा हो गए। उस एंग्लो इंडियन एयर होस्टेस का नाम था जेनिफर पंडित, जो बाद में राजकुमार की हमसफ़र बनी। शादी के बाद उन्होंने अपना नाम गायत्री कुमार रख लिया था। साल उन्नीस सौ छियानवे में गायत्री का निधन हो गया था।